कि एक मोबाइल है जो ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपये का है, बीस परसेंट की दर से तीन वर्ष का जो उसका देय ऋण है वो उन्नीस हज़ार छः सौ छप्पन रुपये है। किस्त बताइए। मैंने फिर सेम कंसेप्ट उठा लिया है दोनों तरीकों से, यानी एक इससे दो क्वेश्चन बन गए, या तो ये आ जाएगा यानी वस्तु की कीमत, रेट और टाइम दे देगा, या देय ऋण, टाइम और रेट देकर आपसे क्या पूछा जा सकता है, किस्त। यानी इससे फिर हम दोनों तरीके समझते हैं, उसके बाद आगे के हम तीन से चार question single single question solve करेंगे। तो पहले हम चलते हैं कि अगर वस्तु का मूल्य दे रखा हो तब क्या करना होता है। तो उस केस में 20 परसेंट की फ्रैक्शन क्या है, एक बटा पाँच। तब राशि मूलधन वस्तु की कीमत अगर पाँच है तो किस्त उसे कितनी चुकानी पड़ेगी, छः। कब, पहले वर्ष। दूसरे वर्ष अगर ये पच्चीस है तो चुकाना कितना पड़ेगा, छत्तीस। तीसरे वर्ष 125 है तो चुकाना कितना पड़ेगा, 216। यानी इनकी पावर ये एक वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए, ये तीन वर्ष के लिए। किस्त क्या चुकानी होती है, बराबर। बराबर के लिए हमें इस यूनिट को बराबर करना पड़ेगा, तो 216 इसे भी 216 बनाएंगे, इसे भी 216। तो इसे 216 बनाने के लिए 6 से गुणा करनी पड़ेगी और इसे गुणा करनी पड़ेगी 36 से। 36 से 6 की गुणा हो गई 216, ये भी 216 हो गया और ये भी 216। अगर इधर 6 से गुणा हुई है तो इस साइड भी 6 से गुणा हो जाएगी, क्या आ जाएगा 150। इधर अगर 36 से गुणा हुई है तो इस साइड भी 36 से गुणा हो जाएगा, क्या आ जाएगी वैल्यू 180। तो हम कहेंगे 180 और 150 330, 330 और 125 455। टोटल वैल्यू आ गई वो कितनी आ गई, 455 यूनिट आ गई। हम फिर से काउंट कर लेते हैं इसको, डेढ़ सौ और एक सौ अस्सी, तीन सौ तीस और ये 125, 455 यूनिट टोटल हमारे पास राशि है और किस्त कितनी है 216। तो ग्यारह हज़ार तीन सौ पचहत्तर ये किसके बराबर है, 455 के, और हमें वैल्यू किसकी चाहिए, 216 की चाहिए। ठीक है, इसे हम सोल्व कर लेंगे, काउंट कर लेंगे कि कितने पर कटेगा। तो हम 45 का टेबल अलग पढ़ सकते हैं, 5 का टेबल अलग पढ़ सकते हैं। तो 45 दूना नब्बे, यहाँ से वैल्यू और बच गई वो 23 बच गई, और पाँच दूना दस, पाँच दूना दस करेंगे तो दो सौ सत्ताईस वैल्यू बच गई। आगे पैंतालीस पाँचा देखते ही पता लग रहा है, पैंतालीस पाँचा दो सौ पच्चीस होता है दो, और पाँच पाँच कितना होता है पच्चीस। ये वैल्यू पच्चीस से सोल्व हो गई। पच्चीस की गुणा दो सौ सोलह से करेंगे तो पच्चीस छीका डेढ़ सौ, पंद्रह हासिल आएगी, पच्चीस और पंद्रह चालीस, चार हासिल आएगी, पच्चीस दूना पचास और चार चौपन। यानी जो किस्त हमारे पास आ गई वो कितनी आ गई, चौपन सौ। फिर से इसे यूनिट बनाना था, टोटल राशि का यूनिट का भाग दे देंगे और किस्त के यूनिट की हम क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। अगर यही क्वेश्चन देय ऋण देकर ये पूछ लेता तो आंसर यही आएगा चौपन सौ, क्योंकि क्वेश्चन एक ही है, या तो मोबाइल का आपको कीमत दे देगा या तीन वर्ष के बाद जो चुकाना है वो मिश्रधन दे देगा। देय ऋण का मतलब हो गया कि तीन वर्ष के बाद जो टोटल चुकाना है वो देय ऋण है, अमाउंट है, यानी मिश्रधन है। तो ये देकर अगर पूछेगा तो उस केस में हमने क्या तरीका करना होता है, इसकी फ्रैक्शन क्या है, एक बटा पाँच। तो किस्त का यूनिट मानना है। देखो हर बार हम सौ नहीं मान सकते, हर बार हम सौ नहीं मान सकते, क्योंकि पिछला क्वेश्चन था वहाँ दस परसेंट था, इसलिए मैंने सौ यूनिट मान लिया। इसलिए आप कभी भी अगर तीन वर्ष है तो जो फ्रैक्शन आई है उसका अगर तीन वर्ष है तो पावर दो कर दो, दो वर्ष है तो उसी को यूनिट मान लो। तो किस्त मैंने मान ली पच्चीस यूनिट, तो पहले वर्ष भी मैं पच्चीस यूनिट चुकाऊंगा, दूसरे वर्ष भी पच्चीस यूनिट चुकाऊंगा और तीसरे वर्ष भी पच्चीस यूनिट चुकाऊंगा। अब हमें पता है कि एक बटा पाँच वो बचाएगा, तो जो पहले वर्ष चुका दिया उस पर एक बटा पाँच क्या हो गया, पाँच, और यहाँ पाँच, ये बच गया, और इस पर एक बटा पाँच यहाँ बच जाएगा, और इस पर एक बटा पाँच एक यहाँ बचत हो जाएगी। यानी पच्चीस दिया पचहत्तर उसने चुकाया है और पंद्रह और एक सोलह की उसने क्या कर ली, बचत कर ली। पचहत्तर और सोलह जोड़ेंगे तो टोटल कितना है, नाइन्टी वन है। यानी उसे 91 देय ऋण चुकाना था, ये उसने चुकाया, ये उसने बचा लिया। 91 किसके बराबर है, उन्नीस छः सौ छप्पन के बराबर है, और हमें 25 यूनिट की वैल्यू चाहिए। तो अब उन्नीस छः सौ छप्पन में मैं इक्यानवे का भाग दे दूंगा और गुणा किससे कर दूंगा, 25 से, क्योंकि किस्त मैंने कितना यूनिट माना है, 25 यूनिट माना है। अब इसे सोल्व करते हैं, तो इसको अगर देखते हैं इक्यानवे की मल्टीपल दो पर कटेगा, इक्यानवे दूना एक सौ बयासी, तो वैल्यू कितनी बच गई, चौदह। इक्यानवे एक इक्यानवे तो नौ, और कितना बच गया, चौपन। यहाँ से छः नीमा चौपन, छः एक छः किस पर कट गया, छः पर। तो 216 की गुणा करनी है 25 से। यहाँ भी देखो 216 और 25 की गुणा करके ही चौपन सौ आया था, तो इधर भी 216 और 25 की गुणा करके क्या आएगा, चौपन सौ आएगा। तो दोनों तरीके हमने क्वेश्चन के समझे हैं कि देय ऋण दे रखा है तो क्या कंसेप्ट रहेगा, मूल्य दे रखा है तो क्या कंसेप्ट रहेगा।